हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं Dr. Pranjali आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, बालों का झड़ना एक बहुत ही आम समस्या है और आजकल से बड़े ही नहीं बच्चों तक में हेयर फॉल बहुत अर्ली एज में देखने को मिलने लगा है। और इसके लिए लिए हम ना जाने कितने सारे कॉस्मेटिक, कितने सारे ऐसे हेयर मास्क और ये सारी चीज़ों का प्रयोग करते हैं, बट कुछ भी हमें रिजल्ट देखने को नहीं मिलता। आज मैं आपको बताऊंगी कि क्या बेसिक कॉजेज़ होते हैं हमारे बालों के झड़ने में, किन एज पे हमें ज़्यादा वरीड होने की सिचुएशन है, क्या ये हमारे एज का एक नॉर्मल हिस्सा है या ये हमारे लिए एक जेन्युइन कंसर्न है। इसके साथ साथ आपको किस समय सबसे ज़्यादा कॉन्शियस होना चाहिए और क्या पर्टिकुलर लाइफ के फेजेस हैं इसमें आपको अपने बालों की ज़्यादा ध्यान रखनी चाहिए, जिससे भविष्य में हम अपने बालों के झड़ने को प्रिवेंट कर सकें। और ऐसी बेस्ट homeopathic medicines के बारे में जो आपके हेयर फॉल को तो कम करता ही है, साथ ही साथ आपके बालों को रीग्रो करने में यानी कि बालों के नए उगने में भी आपके लिए बहुत ज़्यादा सहायक होता है। तो ये वीडियो दोस्तों बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है आपके लिए, आप इसको अंत तक ज़रूर देखें और मेरे साथ बने रहें दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, बालों का झड़ना जो है पुरुष और महिलाएं दोनों ही समान रूप से जो है फेस करते हैं, लेकिन अगर कंपैरिजन देखा जाए तो पुरुष ज़्यादा प्रोन होते हैं हेयर फॉल इशू के लिए कंपेरेटिवली टू फीमेल। और अगर आपके बाल प्रतिदिन जो है 70-80 के क्वांटिटी में अगर आपके हेयर स्ट्रेंथ्स गिर रहे हैं, बाल झड़ रहे हैं, तो आपको फिर भी बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अमूमन 100 बालों को कंसीडर किया जाता है कि अगर आपके प्रतिदिन 100 बाल तक भी झड़ जाते हैं तो उसको आप बहुत हेयर फॉल, एक सीवियर हेयर फॉल की कैटेगरी में नहीं रखेंगे। लेकिन ये बहुत ज़रूरी होता है कि जहां आपके बाल झड़ रहे हैं वहां से नए बालों का झड़ के बाद नया उगना बहुत आवश्यक है। और यही सबसे बड़ा मैटर हो जाता है कि बाल झड़ तो जाते हैं लेकिन वहाँ से नए बाल उगना नहीं शुरू होते, जिसके वजह से हमको अपने बालों में ओवरऑल डेंसिटी कम लगने लगती है और धीरे धीरे हमें अपने बालों में पैचेस देखने को मिलने लग जाते हैं। किस एज में आपको सबसे ज़्यादा ख्याल रखना है अपने बालों का, या किस पर्टिकुलर फेज में आपको सबसे ज़्यादा ख्याल रखना है अपने बालों का। सबसे इम्पॉर्टेंट जो मेल है वो थोड़ा सा कॉन्शियस, वो लोग ज़रूर कॉन्शियस रहें जिनके फैमिली हिस्ट्री है हेयर फॉल की। जो बॉयज़ हैं स्पेशली जब उनकी प्यूबर्टी आ जाती है उसके बाद से उनको कभी भी हेयर फॉल ट्रिगर कर सकता है, स्पेशली अगर उनके फैमिली में किसी की हेयर फॉल हिस्ट्री है, चाहे वो फादर हो या मदर हो, या मदर के साइड में जैसे उनके मामा हैं या फिर उनके जो मदर के ब्लड रिलेटिव्स हैं, अगर उनमें हेयर फॉल की हिस्ट्री है तो उस पर्टिकुलर टाइम पे आपको थोड़ा ज़्यादा कॉन्शियस रहना है अपने प्यूबर्टी के बाद। अमूमन बच्चों में 16-17 साल की उम्र से अगर जिनमें टेंडेंसी होती बाल झड़ने शुरू हो जाते हैं और उनको 20-22 में दिखने लगता है कि उनके बालों में एक पैटर्न डेवलप हो रहा है, डब्ल्यू पैटर्न हेयर लॉस है, ये एक बहुत कॉमन इशू होता है। इसके अलावा अगर आप महिला हैं और आप किसी हार्मोनल डिजीज़ से सफ़रर हैं, चाहे वो स्पेशली पीसीओडी हो गया, थायराइड हो गया, तो आपको बहुत ज़्यादा कॉन्शियस रहना है अपने बालों के लिए, क्योंकि ये दो डिजीज़ डायरेक्ट आपके बालों को इम्पैक्ट करेंगी। तीसरी, अगर आप प्रेग्नेंट हैं, ड्यूरिंग प्रेगनेंसी बहुत सारे फीमेल्स के बहुत अच्छे बाल रहते हैं और बहुत लोगों में ड्यूरिंग प्रेगनेंसी ही बाल बहुत तेज़ी से झड़ना शुरू हो जाता है, लेकिन अगर आप पोस्टपार्टम यानी डिलीवरी के बाद अगर आपने अपने बालों का ख्याल नहीं रखा तो आपके बाल एक बार जो झड़ना शुरू होंगे और उनमें अगर बहुत ज़्यादा हार्मोनल फ्लैक्चुएशन है और साथ में अपने न्यूट्रिशन का ध्यान आपने नहीं रखा तो आपके बाल वापस से रीग्रो नहीं करेंगे और आपका स्कैल्प विजुअल होना शुरू हो जाएगा। तो ये कुछ ऐसे फेजेस हैं, अगर आपने इस पर ध्यान नहीं रखा अपने बालों का तो ये फिर आपको लाइफ लॉन्ग कंटिन्यू रहेगा और आप फिर कुछ नहीं कर पाएंगे। फोर्थ सिचुएशन ऐसी है कि अगर आप बहुत किसी सीवियर डिजीज़ से सफ़रर हैं या आप किसी सर्जरी से उठे हैं या आपको बहुत आ, कोई गंभीर बीमारी हुई थी, जैसे आप मलेरिया या फिर टाइफाइड या डेंगू जैसी परेशानी से सफ़रर थे और ये बहुत दिनों तक आपको परेशान करके रखा था, उस समय पे भी आपको अपने बालों का ध्यान रखना है, क्योंकि ये भी बीमारियाँ ऐसी हैं जो आपके बालों को बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब कर सकती हैं और आपके बाल बंचेस में निकलना बिल्कुल शुरू हो जाएंगे। पोस्ट कोविड भी आप लोगों ने देखा होगा, जो लोग रिकवर किए हैं उनमें बालों में बहुत तेज़ी से झड़ना दिखा है और लोगों में पूरा स्कैल्प विजुअल होता चला गया है। तो कभी भी किसी डिजीज़ स्टेट में अगर आप रहें तो उस टाइम पे और कॉन्शियस हो जाइए कि जब आप रिकवर कर रहे हैं अपने बालों के लिए भी, और उसमें बेस्ट वे होता है कि अप, अपने बालों को प्रिवेंट करने के लिए एक तो उसकी ध्यान रखें, उसके साथ साथ अपने न्यूट्रिएंट्स को बहुत अच्छा से मेंटेन करके रखें ताकि वो आपके बालों को इम्पैक्ट ना करने पाए। जितने अच्छे से आप अपने न्यूट्रिएंट्स को मेंटेन रखेंगे आपका बाल उतना कम झड़ना शुरू होगा। इसके अलावा क्या कारण हो सकते हैं? इसके अलावा अगर आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेसफुल कंडीशन में रहते हैं, नींद आपकी प्रॉपर नहीं है, डाइजेशन आए दिन गड़बड़ रहता है, आप बहुत ज़्यादा बाहर का फूड लेते हैं, न्यूट्रिएंट्स आपके बहुत ज़्यादा ख़राब हैं, इसके साथ साथ आप में जो फू, जो फूडिंग हैबिट्स हैं, आपने विटामिन्स अपने बहुत अच्छे नहीं रखे हैं, धूप में बहुत ज़्यादा निकलना होता है, आपके बालों पे बहुत ज़्यादा धूप पड़ती है, आपने बहुत ज़्यादा केमिकल ट्रीटमेंट्स लिए हुए हैं, आप बहुत सारा हार्मोनल फ्लेयरेंस गुजर रहे हैं या फिर आप किसी आ, किसी हार्मोनल थेरेपी पे हैं, तो ये सारी चीज़ें आपको बाल झड़ने का कारण बन सकती हैं। अब बाल झड़ना आप सभी जानते हैं, फीमेल्स बहुत ज़्यादा प्रोन होती हैं मिडिल पार्टीशन हेयर लॉस के लिए। अगर आप एक फ़ीमेल हैं और अगर आप सीधी मांग करती हैं, प्लीज़ अगर आप घर में हैं तो अपनी जो पार्टीशंस हैं उनको हमेशा बदलते रहा करिए, कभी लेफ्ट रखें, कभी राइट रखें, कभी आप मिडिल कर सकते हैं। उससे जो आप प्रोन, क्योंकि महिलाओं का मिडिल पार्टीशन हेयर लॉस बहुत प्रोन होता है, तो वो पार्टीशन आप में डेवलप नहीं होना शुरू होगा। सेकेंड, बॉयज़ में डब्ल्यू पैटर्न हेयर लॉस का जो पैटर्न होता है, तो आप भी इस चीज़ का ख्याल रखें कि आपको ऐसे कोई हेयर स्टाइल नहीं करना है जिससे आपके साइड के बाल झड़ना शुरू हो। तीसरा, फीमेल्स आप बहुत हाई पोनीटेल्स ना करें, उससे क्या होता है आपके आगे के जो बाल हैं उनके रूट्स बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाते हैं, फिर आपका ये मत्थे के पास का बाल जो है झड़ना शुरू हो जाता है और आपका आगे का एरिया बहुत ज़्यादा विजुलाइज होना शुरू हो जाता है। तो ये कुछ बेसिक रीज़न, कॉजेज़ और ये सारी चीज़ें थी। आप फटाफट बात कर लेते हैं हम दवाओं के बारे में।
आज मैं आपको बताऊंगी मेरे एक ऐसे ही लाजवाब कॉम्बिनेशन के बारे में दोस्तों, जो इंडिया में नहीं वर्ल्ड वाइड लोग यूज़ करते हैं और उनको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है, ना ना कि सिर्फ hair fall पे बल्कि Hair Growth पे भी इसका बहुत ही अच्छा एक्शन देखने को मिला है। ये है मेरी एक बहुत ही अच्छी किट हेयर एटलस नाम से आपको मेरी वेबसाइट Plank Homeopathy पे मिल जाएगी। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल रहा है। इसमें आपको जो medicines हैं वो कुछ इस तरह से देखने को मिलेंगी। आपको ये लगाने वाली दवाएँ मिल रही हैं, बाकी की आपको दवा खाने वाली मिल रही हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे इसके लगाने वाली दवा के बारे में। दोस्तों ये एक ऐसा कॉम्बिनेशन है जिसके अंदर फाइव सिक्स medicines पड़ी हैं, जैसे कि थूजा आपके Hair Growth में बहुत अच्छा काम करती है, आर्निका, जैबुरेंडी, अमलोकी, ब्राह्मी, ये दवाएं दोस्तों बालों की रूट में जाके उसके ब्लड सर्कुलेशन को इन्हांस करती हैं। इवन इसमें थोड़ा अगर आपको कोई बालों में ग्रेइंग की भी टेंडेंसी है, यानी कि सफ़ेद हो रहे हैं बाल, ये उनको भी प्रिवेंट करती हैं, बालों के झड़ने को तो रोकती हैं, साथ में रीग्रोथ भी बहुत अच्छा करने में हेल्पफुल रहती हैं। इसकी आपको इसमें ऑलरेडी लिख के मिलेगा बीस से तीस बूंद अपने स्कैल्प में लगा के हल्के हाथ से मसाज करके छोड़ दें, दिन में दो बार लगा सकते हैं। इसको लगाने के कुछ ही मिनट्स के अंदर ये एकदम आपका स्कैल्प एब्जॉर्ब कर लेता है, तो आपको फील भी नहीं होगा कि आपने कुछ लगाया है। तो आप लगा के बाहर भी जा सकते हैं। बच्चों को लगा रहे हैं तो भी आप सेम ड्रॉप्स यूज़ कर सकते हैं, अमाउंट ऑफ ड्रॉप्स जो है कोई दिक्कत नहीं है। बालों को वॉश आपको सिर्फ वीकली दो बार ही करना है, इससे ज़्यादा की आवश्यकता नहीं, आप इसको लगा के छोड़ सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों ये टैबलेट्स, इसको आपको लेना है एक एक टैबलेट दिन में तीन बार। इसके अंदर बेडियागा पड़ा हुआ है, एसिड फ्लोर पड़ा है, एसिड फॉस पड़ा है, कैलकेरिया फॉस पड़ा है। तो ये सारी दवाएं ऐसी हैं दोस्तों जो आपके स्कैल्प में इवन जो इचिंग वाली टेंडेंसी है उसको भी कम करती हैं, बालों में dandruff बनने की समस्या को भी कम करती हैं, आपके बालों के रूट को स्ट्रेंथन करती हैं और hair fall को बचाती हैं। नेक्स्ट दोस्तों ये पिल्स फॉर्म में मिलेंगी, इसको आपको सिक्स पिल्स लेना है थ्री टाइम्स। इसके अंदर आपको सेलेनियम मिलती है, वेस्पेडन मिलती है, कार्बोवेज, नेट्रम्यूर, विनका माइनर, इवन इसके अंदर आपको आ, कुछ ऐसी दवाएं भी मिलती हैं जो आपके ब्लड सर्कुलेशन को स्पेसिफिकली आपके हेयर के साइड बहुत अच्छा करती हैं, बालों के झड़ने को प्रिवेंट करती हैं और बालों में एक स्ट्रेंथ प्रोवाइड करती हैं और आपके जो बाल जो टूट रहे हैं उनको रीग्रो करने में भी हेल्पफुल होती हैं। नेक्स्ट दोस्तों ये है लिक्विड फॉर्म में ओरल ड्रॉप है, इसके अंदर एसिड फॉस है, लाइकोपोडियम है, वेस्टबेडन पड़ी हुई है। सो ये दवाएं ऐसी हैं दोस्तों जो आपके बालों में जो एक तो फॉलिंग को भी कम करती है, लाइकोपोडियम बहुत हेल्पफुल होती है ग्रेइंग को प्रिवेंट करने के लिए, एसिड फॉस बहुत अच्छी है ग्रे हेयर्स को प्रिवेंट करने के लिए, बालों में ब्लड सर्कुलेशन को अच्छा करती है, वेस्टबेडन बहुत हेल्पफुल होती है बालों में एक शाइन डेवलप करने के लिए, एक स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने के लिए। इसको आपको दस बूंद लेना है दिन में तीन बार आधा कप पानी में डाल के। अगर बच्चों को दे रहे हैं इसकी हाफ डोजेस दे सकते हैं और बड़े ले रहे हैं पंद्रह साल से ऊपर जो भी हैं इसकी सेम डोजेस प्रयोग कर सकते हैं। और लोशन ऑलरेडी आपको इसके साथ मिल ही रहा है जो आप लगाएंगे भी खाएंगे भी, दोनों तरह की दवाएं आपको ये पूरा बॉक्स आपको वन मंथ के लिए मिल रहा है। एक कंप्लीट सोल्यूशन है जो अंदर से भी आपके बालों को अच्छा करेगा और एक्सटर्नली भी रीग्रो करने में, स्ट्रेंथन करने में हेल्प करेगा। एक बहुत ही वंडर वर्क करता है। आप अगर हेयर फॉल से सफ़रर हैं, चाहे वो एलोपेशिया एरियाटा की भी कंडीशन क्यों हो ना हो, ये दवाएं उसको भी हेल्प करती हैं ओवरकम करने में। इसके साथ आपको प्रिस्क्रिप्शन भी मिलेगा जिसमें दवाएं लेने कैसे है ये सारी चीज़ें भी मेंशन होंगी, क्या चीज़ों का आपको दवाओं के साथ ख्याल रखना है वो भी एंड में मेंशन मिलता है, तो आप उसको भी रीड आउट करें, आप इजीली सारी चीज़ें समझ पाएंगे। इसको अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं, ये मेरी वेबसाइट पर आपको हेयर एटलस नाम से मिल जाएगा, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल रही है, प्लीज़ ज़रूर चेक करें। कम से कम इस किट को आप दो से तीन महीने यूज़ करें, क्योंकि हेयर में जब रीग्रोथ आती है, बाल बालों का फॉलिकल से बाहर निकलने में कम से कम दो तीन महीने का टाइम लगता है, तब हम देख पाते हैं कि बाल में जो फॉलिकल है उसमें बेबी हेयर्स आने शुरू हो गए हैं। तो उसको कम से कम टू थ्री मंथ्स रेगुलरली खाएं। और लोशन तो आप पूरी लाइफ लगाना चाहें आप लगा सकते हैं, एक बहुत ही अच्छा और स्ट्रॉन्ग सोल्यूशन है हर तरह के हेयर फॉल के इशू के लिए। तो आशा करती हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आए तो इसको प्लीज़ लाइक ज़रूर करें, शेयर करें दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक, ताकि वो भी अपने हेयर फॉल संबंधित परेशानियों को ठीक कर सकें। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो प्लीज़ चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए thank you so much, stay safe and healthy.